और मेरे चटोरों कैसे हो आप? बिल्कुल cafe jaisi grill sandwich का तरीका शेयर कर रहा हूँ। इसकी जो फिलिंग है ना, स्टर फ्राई करके बनाएंगे तो स्वाद अलग ही आता है। चलिए बनाते हैं grill sandwich. पहले सब्ज़ी स्टर फ्राई करेंगे फटाफट। यहाँ पर मैंने एक चम्मच तेल लिया है, साथ में एक चम्मच Butter. इन दोनों को गर्म करना है। फिर एकदम झकास वाला फ्लेवर के लिए एक छोटा चम्मच चाय वाला रेड Chilli Flakes इसमें डालेंगे और आधा चम्मच Ginger Garlic Paste. इन दोनों को भूनना है एक मिनट के आसपास। और आप अभी सोच रहे होगे यमन ये क्या कर रहा है, नॉन स्टिक में स्टील की चम्मच घुमा रहा है। दोस्तों ये वाला जो नॉन स्टिक पैन है ना, ये सेफ़ है स्टील की चम्मच से, और मैं सेम सीरीज़ के पैन तीन साल से इस्तेमाल कर रहा हूँ। बस आराम से चम्मच चलानी होती है, रगड़ेंगे तो कोई भी पैन ख़राब हो जाएगा। ये आप देख सकते हो एक मिनट हो गई है, रेड Chilli Flakes भून गए। अब हम लोग इसमें बाकी की चीज़ें डालते हैं। दो हरी मिर्च मैंने कटी हुई डाल दी, एक मीडियम साइज़ कटा हुआ प्याज और एक Capsicum. इन तीनों चीज़ों को स्टर फ्राई करेंगे एक मिनट हाई फ्लेम पर। सब्ज़ी का बस हल्का सा कच्चापन हटाना है, हम लोग को क्रिस्पीनेस चाहिए सब्जियों में। एक मिनट ये भुन गई है। अब हम लोग इसमें नमक डालते हैं। नमक डालने से बहुत फटाफट पानी निकलता है सब्जियों से और नरम पड़ जाती है। देख सकते हो कितना धुआं आ रहा है। तो आगे का प्रोसेस भी फटाफट करेंगे। यहाँ पर मैंने एक कप के आसपास कटी हुई Cabbage डाल दी, एक मीडियम साइज़ गाजर जिसको ग्रेट करके रखा था, इन दोनों को डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम को मीडियम हाई ही रखना है। जब ये सिकुड़ने लग जाती है, एक साथ आने लग जाती है, अपना काम हो गया। एक मिनट भी नहीं लगती है ये करने में। अपनी चिली गार्लिक Butter फ्लेवर वाली स्टर फ्राइड वेजिटेबल्स रेडी है। बहुत लंबा बोल दिया भाई। अब मैं इसको एक मिक्सिंग बोल में निकाल रहा हूँ और पाँच मिनट इसको ठंडा करेंगे। पाँच मिनट ठंडा करने के बाद आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और हम लोग इसमें मेन चीज़ डालेंगे जो है Mayonnaise. Mayonnaise मीठी होती है और हम लोग ने ये स्पाइसी सब्जियां बनाई है ना, तो बैलेंस हो जाएगा टेस्ट पूरा। इसकी जगह आप बंधी हुई दही भी इस्तेमाल कर सकते हो, हंग कर्ड भी इस्तेमाल कर सकते हो। Mayonnaise और सब्जियों को एक बार मिक्स कर देते हैं। कच्ची सब्ज़ी वाली तो यार हर जगह मिलती है, हम सभी ने खाई है, लेकिन जो ये स्टर फ्राइड वेजिटेबल्स वाली है ना, कोई कोई कैफ़ेज़ में ही मिलती है। टेस्ट कमाल का आता है, दस गुना ज़्यादा अच्छा आता है कच्ची सब्ज़ी से। आप ट्राई ज़रूर से करना। स्पाइसी भी, मीठा भी, क्रीमी भी, गार्लिकी भी, क्रिस्पी भी। अपनी सब्जियां रेडी है। बहुत बातें कर ली हम लोग ने। अब हम लोग इसको सैंडविच के ऊपर रखते हैं। ये मैंने सैंडविच Bread ली है, इसके ऊपर स्टफिंग कर देंगे। अगर आप चाहो तो चीज़ भी ग्रेट कर सकते हो या चीज़ स्लाइस भी लगा सकते हो, लेकिन ऑनेस्टली मेरा फीडबैक पूछो तो चीज़ के साथ थोड़ी ज़्यादा हैवी लगती है।
वो veg sandwich वाला मज़ा नहीं आता भाई। अब मैं इसके ऊपर दूसरी ब्रेड रख रहा हूँ और Butter लगाएंगे दोनों तरफ। जैसे मैंने दूसरे वीडियोस में बोला है, अगर आपको ज़्यादा क्रिस्पी सैंडविच चाहिए तो घी इस्तेमाल करिएगा, और अगर एकदम ज़्यादा ही क्रिस्पी चाहिए तो बिना फैट मतलब बिना Butter तेल घी के भी इसको टोस्ट कर सकते हैं। अब cafe jaisi grill sandwich बना रहे हैं तो यहाँ पर मैंने Griller गरम करने रखा हुआ था। ये Griller में मैं अपनी सैंडविच रख रहा हूँ और एक मिनट तक टोस्ट करेंगे मीडियम सेटिंग पे। एक मिनट बाद इसको मैं पलट रहा हूँ 90 डिग्री ताकि स्क्वायर वाले ग्रिल मार्क्स बन जाए और एक और मिनट टोस्ट करेंगे। दो से ढाई मिनट लग जाती है सैंडविच को टोस्ट करने में। आप देख सकते हो कमाल की लग रही है। रेसिपी एकदम सिंपल है, आप इसको तवे पे भी बना सकते हो, बहुत टेस्टी बनती है। और कलाकारी तो बस स्टफिंग की है, जो हम लोग ने सब्जियों को स्टर फ्राई किया है ना Butter चिली गार्लिक में, मज़ेदार बनती है। मैंने चारों बना ली, अब मैं आपको कट करके भी दिखाता हूँ। क्रिस्पी ब्रेड के अंदर क्रिस्पी सब्जियों के साथ हम लोग ने क्रीमी स्पाइसी गार्लिक की स्टफिंग करी है। आप ट्राई करना ठंडी ठंडी केचप के साथ, मज़ा आ जाएगा। तो कैसी लगी grill sandwich की रेसिपी? ट्राई ज़रूर से करना। क्रिस्पी ब्रेड के अंदर क्रिस्पी सब्जियों के साथ क्रीमी कोटिंग है, साथ में स्पाइसी गार्लिक की टेस्ट, ट्राई करना, मज़ा आ जाएगा। मिलता हूँ जल्द एक और वीडियो के साथ, आज के लिए इतना ही।